Hello everyone, welcome to Magnet Brains. My name is Hemant Umre. स्वागत किया जाता है आपके अपने चैनल magnet brains पे, जो प्रोवाइड करता है quality education full course content के साथ। जी हां, full course content 100% quality wise आपको दिया जाता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप सभी जानते हैं magnet brains के दो चैनल है, Magnet Brains English medium, Magnet Brains Hindi medium. Magnet Brains English medium पे क्लास केजी से लेकर 12th तक की एजुकेशन शानदार और बढ़िया तरीके से आपको दी जाती है, जिसमें सारे topic wise NCERT solution, PYQs, MCQs, MIQs और डीपीपीज सब कुछ करवाया जाता है। डीपीपीज और पीवाईक्यूज इसलिए कि आपकी प्रैक्टिस एक तरफा हो जाए। और साथ ही साथ अगर मैं आगे की बात करूं तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज ई बुक्स, E-Notes, मतलब नोट्स में बच्चा बहुत परेशान होता है, ये भी आपको दिया जाता है कहां पर, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से आप अपने नोट्स को ग्रैब कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात एक और कि सर magnet brains का हिंदी मीडियम चैनल जो क्लास 6 से लेकर 12 तक की एजुकेशन देता है, जिसमें CBSE बोर्ड के साथ 4 स्टेट बोर्ड को कवर करते हैं, MP board, UP board, Bihar board और राजस्थान बोर्ड को, बढ़िया और शानदार तरीके से। मान लिया, आगे चलें बिल्कुल। तो सर कहां पहुंच चुके थे? सर MIQs चालू हो गए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सर, इनको लगा डाला तो लाइव झिंगा लाला। इसमें मैं आपको यह बताऊंगा एल्डिहाइड कीटोन में सबसे ज्यादा किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं वो इसमें देखेंगे। और मोस्ट इंपॉर्टेंट में ही अपन देखते हैं कि जो प्रीवियस ईयर्स में आ जाते हैं ना कुछ, वो क्वेश्चंस भी रखता हूं मैं यहाँ पे, क्योंकि सर दिखाना जरूरी है, जरूरी है, बहुत जरूरी है। प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस वगैरह सबसे ज्यादा आने वाले क्वेश्चंस वो इसमें रखे जाते हैं, मजेदार और शानदार तरीके से। अगर कोई भी दिक्कत हो तो बताया करो कमेंट में। चालू करें, चलो एक बार लाइक और शेयर करो फटाफट जल्दी, और कमेंट में एक बार फायर वाला इमोजी डाल दो, और फटाक से मैं आपको देता हूं स्टार्ट करके तेजी में। पहला क्वेश्चन आपके सामने, ये देखिए आपका फर्स्ट क्वेश्चन। तो arrange the following compounds, compounds in increasing order of the boiling point. मतलब increasing order of boiling points में जमाना है इसको अपन को। सर मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, जी हां बिल्कुल पढ़ाया कि सर सबसे आगे आपका कार्बोक्सिलिक एसिड आता है, बिल्कुल कार्बोक्सिलिक एसिड का बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा होगा, कुछ भी कर लो। उसके बाद अल्कोहल का, ठीक है, उसके बाद आपका जो चैप्टर का नाम है एल्डिहाइड एंड कीटोन, इसका नंबर आता है। किसका नंबर आता है? एल्डिहाइड और कीटोन। उसके बाद आपका ईथर देखने को मिलेगा, और उसके बाद आपको अल्केन, उसके बाद आपका अल्केन। ये ऑर्डर आपका चलता है सर जी बॉइलिंग पॉइंट के अंदर। किसके अंदर चलता है सर जी? बॉइलिंग पॉइंट के अंदर।
बॉइलिंग पॉइंट के अंदर ये ऑर्डर आपका दौड़ लगाता है, कहता भैया हम तो हैं, हम तो हैं, हम देख लेंगे। इस तरीके से ये वाला ऑर्डर आपका दौड़ लगाता है। हमने कहा ठीक है सर, दौड़ लगा रहा है तो फिर तो कोई दिक्कत की बात ही नहीं है, कहीं ना कहीं तो कुछ ना कुछ देखना ही पड़ेगा। तो ये वाला बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर आपको देखने को मिलेगा। <clears throat> अब देखिए सर, क्या आपको अल्कोहल दिया हुआ है? इंक्रीजिंग में अल्कोहल दिया हुआ है क्या? नहीं, सबसे पहले अल्केन आएगा। ये देखिए, ये देखिए अल्केन। अल्केन से आगे कौन आएगा सर? अल्केन के बाद आ जाएगा ईथर, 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 ये आ गया ईथर। ईथर के बाद कौन है सर? एल्डिहाइड, दो कार्बन, और उसके बाद हमारा अल्कोहल, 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 अल्कोहल। ये देखिए सर, बिल्कुल शानदार तरीके से ये हमारा बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर होगा। कोई तकलीफ हो तो बताइए, कोई भी तकलीफ हो तो बताइए, बेझिझक बताइए, बिल्कुल शानदार तरीके से बताइए, क्योंकि मैंने कहा ना सर काम अपन तगड़ा करते हैं, काम में कोई कमी नहीं होती है। ए वन तरीके से काम करके आपको यह बता दिया कि इस इस तरीके का होना चाहिए, और होगा भी सर। सर डरने की बात नहीं है, डरने की बात बिल्कुल भी नहीं है, इंपॉर्टेंट है ये, इंपॉर्टेंट है ये। क्या है सर? इंपॉर्टेंट है ये, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, कोई तकलीफ की बात यहां पर नहीं है। डन, जल्दी जल्दी जल्दी, कोई भी प्रॉब्लम हो तो बताइए सर। डन। ये देखिए सर, इस वाले ऑर्डर को हटाऊं पहले, पहले एक काम करो, इसका स्क्रीनशॉट लो बेटा, जरूरी है, मैं आपको बार बार एक ही चीज बता रहा हूं, बहुत जरूरी चीज करवा रहा हूं मैं आपको। ये देखिए, ये आगे किया मैंने, ना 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 ना, ये लो, आ जाओ। ये देखिए सर, ये आपका सबसे पहले ये देखिए, फिर आपका ईथर देखिए, फिर आपका एल्डिहाइड देखिए, और फिर आपका अल्कोहल देखिए। फाइनल आंसर है, फाइनल आंसर है, बिल्कुल बिल्कुल फाइनल आंसर है। एक बार चेक कर लीजिए, बिल्कुल फाइनल आंसर है, कोई भी दिक्कत की बात यहां पर अपन को देखने को नहीं मिलने वाली। चेक करवा लीजिए, इंपॉर्टेंट है ये। क्या है सर? इंपॉर्टेंट है ये, बिल्कुल। डन डना डन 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 डना डन डन, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। <coughs> हो गया, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भैया सेकंड वाला भी तो आना चाहिए सर, ये तगड़ा क्वेश्चन लग रहा है, ये स्ट्रॉन्ग क्वेश्चन लग रहा है मेरे को। An organic compound क्या बोल रहा है? An organic compound A on treated with chloroform और KOH। Sir ये मेरे हिसाब से रीमर टीमर वाली बात हो रही है, चलो कोई दिक्कत नहीं है। एक ही रिएक्शन किससे? क्लोरोफॉर्म और KOH, ठीक है। तो क्या बोल रहा है? दो कंपाउंड बना रहा है, both of give same product B when distillation with zinc. यहां जो भी बन गए, जो भी बने होंगे भैया ये ले लेते हैं प्रोडक्ट। जब इस प्रोडक्ट की दो प्रोडक्ट बने और दोनों की हमने डिस्टिलेशन करवाई जिंक डस्ट के साथ, तो एक कंपाउंड मिला हमें बी, ठीक है सर, बी। और जब हमने बी का ऑक्सीडेशन करवाया, क्या करवाया? बी का ऑक्सीडेशन करवाया, तो हमें सी मिल गया भैया, सी मिल गया हमें। और सी का तो फॉर्मूला भी दे दिया, सी का तो फॉर्मूला भी दे दिया, C seven H six O two, ठीक है। फिर बोला इस सी का सोडियम सॉल्ट, मतलब सर ये कार्बोक्सिलिक एसिड है क्या? हम्म, सी का sodium salt soda lime, soda lime के साथ करा तो मेरे हिसाब से बनेगा भैया बेंजीन। तो वो बोल रहा है क्या बनेगा? डी। चलो भैया डी, ठीक है। Which may also be obtained by distillation of A, मतलब ये डी मेरे हिसाब से अगर मैं इसको बेंजोइक एसिड मानूं तो बेंजोइक एसिड का सोडा लाइम से कराते हैं तो बेंजीन बनता है, बिल्कुल बेंजीन बनता है। और कह रहा है अगर इसकी रिएक्शन भी जिंक से करवाते हैं तो डी बनेगा, मतलब ये फिनॉल हो सकता है, क्योंकि जिंक डस्ट का मतलब है भैया रिडक्शन करवाना, रिडक्शन करवाना मतलब मेरे को ऐसा लग रहा है हिट एंड ट्रायल मेथड से कि ए फिनॉल है, क्योंकि फिनॉल का जब जिंक रिएक्शन से करवाते हैं तभी डी बनता है आपका बेंजीन। तो मैं अगर ए को लेके चलूं फिनॉल, मैं अगर ए को फिनॉल लेके चलूं, चलो देखो ए को फिनॉल लिया क्योंकि मुझे रीमर टीमर भी दिख रही है और रीमर टीमर फिनॉल से ही होती है। तो सर यहां पर रीमर टीमर बनेगी, दो कंपाउंड बनाने को बोले थे उसने, उसने कहा था दो बनेंगे, एक ये बनेगा और उसने कहा था एक ये बनेगा, ये बनेगा, पक्की बात है, ये दो कंपाउंड बनेंगे। फिर उसने कहा दोनों को ले लो, दोनों में से किसी को भी ले लो, एक को भी ले लो। क्या करती है जिंक डस्ट? जिंक डस्ट का काम होता है रिडक्शन करवाना, ये इस ऑक्सीजन को लेके चला जाता है और यहां पर बेंजल्डिहाइड बनेगा। बिल्कुल यहां पर क्या बनेगा सर जी? बेंजल्डिहाइड बनेगा। क्या बनेगा यहां पर? बेंजल्डिहाइड बनेगा। देखो ZnO चला जाएगा और क्या बन जाएगा? बेंजल्डिहाइड। इसको भी लोगे तो भी बेंजल्डिहाइड बनेगा, मतलब बी आपका क्या है? बेंजल्डिहाइड।
बेंजल्डिहाइड बनेगा भैया। क्या बनेगा? बेंजल्डिहाइड। मैंने कहा यही बनना है सर, किसी को भी। अरे यार भैया छोटी पेंसिल नहीं आने का रे, ये देखो कुछ भी उठा लो बेंजल्डिहाइड बनेगा। तो ये बन गया बी, ये मिल गया बी, कोई दिक्कत? तो यहां तक तो कहानी क्लियर हो चुकी है। मतलब भैया सेम, मतलब जो जो वो लिख रहा है ना वो वो प्रूफ हो रहा है अगर मैं फिनॉल मान रहा हूं तो। और सर फिनॉल ये गारंटी देता हूं बस, लेकिन अपन को फुल प्रूफ चाहिए आगे तक पूरा। तो यहां तक तो कहानी क्लियर हो गई, पक्का मिल भी गया आपको, ए मिल गया फिनॉल, बी मिल गया बेंजल्डिहाइड। अब आगे आओ, आगे आओ, पहले इसको उड़ाता हूं जरा, आप देखो, देखो अभी उड़ाता हूं इसको फटाक से, फटाक से उड़ाता हूं इसको दो मिनट के अंदर। अच्छा ये दो तो मिल गए ना, चलो इसको मत उड़ाओ, इसको पीछे लिख लेते हैं, आओ पीछे लिख लेते हैं। मतलब आपको क्या मिल गया, बी मिल गया है ना, क्या मिल गया, बी, ए और बी मिल गया। पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ले लो जल्दी, ए और बी मिल चुका है, ठीक है। चलो देखो हमें ए मिल गया है क्या, यहां लिख लेते हैं, हमें ए मिल गया है क्या, फिनॉल, ठीक है। हमें बी मिल गया है क्या, बेंजल्डिहाइड, ये, ठीक है। हमें ए और बी तैयार हो गया है, हमें ए और बी तैयार हो गया। अब भैया बी का क्या करवा रहे थे वो, ऑक्सीडेशन। चलो सर अगर इसका ऑक्सीडेशन कराओगे तो आप खुद जानते हो एल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन क्या होता है, एल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन क्या होता है आप सब जानते हो, क्या जानते हो बताओ सर। अगर मैं एल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन कराऊंगा कार्बोक्सिलिक एसिड मिलेगा, कंफर्म्ड है। क्या मिलेगा, कार्बोक्सिलिक एसिड COOH। क्या मिलेगा, COOH। वो कौन सा है, C। वो क्या है, C। ये रहा C। मॉलिक्यूलर फॉर्मूला भी चेक कर लीजिए, इसके अंदर छह होते हैं और एक सात कार्बन हो गए, उसके बाद पांच हाइड्रोजन यहां होते हैं और एक छह हो गए, और दो ऑक्सीजन है ये हो गए, ठीक है बिल्कुल। अब इसकी रिएक्शन, इसकी रिएक्शन सोडा लाइम के साथ, इसकी रिएक्शन सोडा लाइम के साथ, किसके साथ, सोडा लाइम। मैंने कहा ठीक है सर कर लेते हैं, बिल्कुल मजा आएगा सोडा लाइम के साथ, बढ़िया। तो सर पहले इसका चाहिए सॉल्ट, किसका सॉल्ट, सी का सॉल्ट। सी का सॉल्ट क्या होता है, COONA। इसकी reaction soda lime, soda lime बोले तो NaOH in the presence of calcium oxide, ये होता है sir, in the presence of calcium oxide. Sir soda lime में निकलता है Na2CO3, ये देखो, और ये H इसके पास लग जाएगा, सर बेंजीन बन गया है, ये था आपका कंपाउंड, बेंजीन बन गया है। क्या बन गया है, बेंजीन बन गया है, बिल्कुल बेंजीन तैयार है। क्या तैयार है, बेंजीन। यही बोला था ना डी, ये रहा डी। उसने फिर ये भी बोला है कि जब अपन ए को जिंक के डस्ट के साथ डालेंगे तो भी बन जाएगा। तो ए ले आओ एक बार सर, ए क्या है, ये रहा फिनॉल, डालो जिंक डस्ट के साथ, डालो जिंक डस्ट के साथ, ZnO हट जाएगा और फिर से यहां बेंजीन बन जाएगा।
ये देखो, ठीक है, तो ये फिर से आपको डी मिल गया ए और डी से, ए से फिर आपको डी मिल गया। सर सारी रिएक्शन आपके सामने। ए क्या है? फिनॉल, बी क्या है? बेंजल्डिहाइड, सी क्या है? बेंजोइक एसिड, डी क्या है? बेंजीन। चेक कर लीजिए जल्दी जल्दी चेक कर लीजिए, बिल्कुल जल्दी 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 फटाफट चेक कर लीजिए, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं है। हो जाए तो बता दीजिए। चलो जल्दी जल्दी जल्दी, डन, पक्का हो गया, बढ़ू आगे। चलिए चेक करो, ए फिनॉल, बी बेंजल्डिहाइड, देखो पूरा बिल्कुल सेम मिल रहा है, सी बेंजोइक एसिड, डी आ, आप यहां परेशान करने क्यों आ गए भाई, कहीं और जाओ, चलो भाई इधर आ जाओ, हाँ ठीक है, ये डी दिखा क्या नहीं दिखा, और ये तो फिर वो एक रिएक्शन बोला था, सारी चीज पता चल गई कि नहीं चल गई। तो सेकंड यहां पर हो गया है समाप्त, सेकंड यहां पर हो गया है समाप्त। जल्दी उठा लीजिए भैया, भैया फटाफट फटाफट फटाफट, कोई तकलीफ की बात यहां पर नहीं होती है। डन, आगे बढ़ते चलेंगे, आगे बढ़ते चलेंगे। सेकंड क्वेश्चन यहां पर बढ़िया तरीके से समाप्ति की ओर हो चुका है। अब देखेंगे थर्ड क्वेश्चन क्या बोलता है। थर्ड क्वेश्चन क्या बोलता है सर, ऐसे ही आते हैं इसमें, इस चैप्टर से ऐसा ही उठ के आएगा। एन ऑर्गेनिक कंपाउंड ए, बिल्कुल पहुंचते हैं बस दो, दो मिनट में खत्म हो रहा है। एक कंपाउंड ए, ये रहा आपका कंपाउंड ए, ठीक है। मॉलिक्यूलर फॉर्मूला दे दिया, क्या दे दिया है, C five H eight O two, ठीक है, C five H eight O two. कह रहा है reduce to N pentane on treatment with zinc mercury HCl। पता है आपको, कह रहा है अगर इसको जिंक मर्क्यूरी HCl में डाला तो भैया पेंटेन बन जाएगा। सर रिडक्शन करवा रहे हैं, क्लेमेंसन रिडक्शन, मतलब पक्की बात है या तो एल्डिहाइड या तो कीटोन होगा। बस दो मिनट, बस दो मिनट में खत्म कर रहा हूं, दो मिनट से ज्यादा नहीं लेंगे इस क्वेश्चन में, बहुत शानदार क्वेश्चन है। या तो एल्डिहाइड या कीटोन होगा, पक्की बात है, मतलब कार्बोनिल ग्रुप है इसमें, इसमें पक्का कार्बोनिल ग्रुप है, यह बात तो कंफर्म हो गई, कार्बोनिल ग्रुप है। चलो भैया जो पॉइंट्स इलेबरेट होते जा रहे हैं ना, चलते चलेंगे। बोल रहा है ये बनाता है डाइऑक्साइम, और डाइऑक्साइम किसके साथ बनाता है, हाइड्रोक्सिल अमीन।
हाइड्रोक्सिल अमीन अगर आप NH2OH के साथ करवा दोगे, हाइड्रोक्सिल अमीन के साथ करवा दोगे तो ये डाइऑक्साइम बना रहा है। अच्छा डाइऑक्साइम से समझ रहा हूं सर, अगर इसमें एक एल्डिहाइड होता तो एक ऑक्साइम बनाता, या एक कीटोन होता तो एक ऑक्साइम बनाता। डाइऑक्साइम बना रहा है मतलब इसमें दो कार्बोनिल ग्रुप है अंदर। हाँ आपको सोचिए ना, एक कार्बोनिल में तो एक ऑक्सीजन होता है, डाइऑक्साइम ये प्रूफ कर रहा है कि वहां पर दो कार्बोनिल ग्रुप है, टू कार्बोनिल ग्रुप। मैंने कहा ठीक है, कितने कार्बोनिल ग्रुप है? दो, ठीक है। And gives a positive iodoform test, positive iodoform test मतलब एक कार्बोनिल ग्रुप कंफर्म्ड होगा कुछ ऐसा, एक कार्बोनिल ग्रुप कुछ ऐसा होगा। क्यों ऐसा क्यों होगा? क्योंकि उसके साथ एक मिथाइल ग्रुप होना चाहिए तभी वो आइडोफॉर्म रिएक्शन देगा। हम जानते हैं आइडोफॉर्म रिएक्शन कब होती है, जब आपके पास मिथाइल हो, तो इस तरीके का कोई ना कोई आपके पास होना चाहिए। अब भैया दो कार्बन का एल्डिहाइड होता तो मान लेते, पांच कार्बन की चेन है तो पक्की बात है कीटोन के चांसेस ज्यादा बढ़ रहे हैं। दो में से आइडोफॉर्म अगर दे रहा है तो कीटोन के चांसेस ज्यादा बढ़ रहे हैं, पक्की बात है। आगे एंड टॉलेंस टेस्ट, मतलब सर एल्डिहाइड भी है, अगर टॉलेंस दे रहा है, अगर टॉलेंस भी दे रहा है तो मतलब उसके अंदर एल्डिहाइड भी प्रेजेंट है। कौन प्रेजेंट है? एल्डिहाइड भी प्रेजेंट है, मतलब कीटोन भी होगा और एल्डिहाइड भी होगा इस कंपाउंड के अंदर। बोल रहा है भैया कंपाउंड बना के दिखाओ। चलो भाई अब आप देखो पांच कार्बन का कंपाउंड है, एल्डिहाइड भी है ना, एल्डिहाइड को एक काम करो लास्ट में लगा दो, अभी तो कुछ भी बना लो, लो चार हो गए, ये रहा लास्ट में एल्डिहाइड लगा दिया मैंने, ठीक है। ये एल्डिहाइड क्या करेगा, एक ऑक्साइम बना लेगा। ये एल्डिहाइड क्या करेगा, आपका टॉलेंस टेस्ट दे देगा, ठीक है। अब भैया ये देखो कीटोन बनाना है तो कीटोन को यहीं रखना पड़ेगा, पता है क्यों? अब कुछ लोग बोलेंगे सर क्यों नहीं आपने कीटोन को यहां कहीं रखा? मैंने कहा मेरे को एक साइड मिथाइल ग्रुप तैयार करना है, क्यों? क्योंकि तब जाके वो आपको क्या देगा, आइडोफॉर्म टेस्ट देगा। तो मेरे हिसाब से सबसे बढ़िया जो आंसर है वो ये है, ये। अब चेक करो कितने कार्बन है, एक दो तीन चार पांच। हाइड्रोजन देखिए तीन दो पांच दो सात और एक आठ। ऑक्सीजन देखिए एक और दो, ये रहा आपका ए। सर ये आपका देखो क्या क्या देगा, ये एल्डिहाइड ग्रुप की वजह से आपका टॉलेंस टेस्ट दे देगा, ये मिथाइल की वजह से आपका आइडोफॉर्म दे देगा, ठीक है, और दो कार्बोनिल ग्रुप होने की वजह से डाइऑक्साइम दे देगा, और पांच कार्बन है रिडक्शन कराओगे तो पेंटेन दे देगा। इसीलिए फाइनल ये आंसर है, ये आपका मिलेगा। अगर इसका नाम लिखना चाहो तो वो भी लिख लीजिए फटाफट फटाफट फटाफट, जल्दी जल्दी जल्दी। ये फाइनल आंसर आपके सामने प्रेजेंट है, जल्दी।
ये आंसर है सर, पूरा इसी तरीके से फ्लो चार्ट तैयार करेंगे तो आपको मजा आ जाएगा, बिल्कुल शानदार। ये देखिए कंपाउंड कहां लिखा है अभी पता चल जाएगा। आ, मैं इसको छोटा नहीं करना चाह रहा हूं, पहले कंपाउंड, ये तो फोर्थ क्वेश्चन आ गया। क्वेश्चन कहां है रे, कि इधर है, ये लिखा है नीचे, देखो ये देखो दिख रहा है, ये रहा C H three C double bond O C H two C H two C H O. ये देखिए बिल्कुल नाम लिखना चाहोगे नाम भी लिख लो इसका। अच्छा स्ट्रक्चर के साथ नाम भी पूछा है क्या, ठीक है। एल्डिहाइड है one two three four five, five है तो भैया पेंटेनल। और कीटोन है, कीटोन सेकेंडरी फंक्शनल ग्रुप है, सेकेंडरी इन द सेंस की मतलब प्रायोरिटी इसकी ज्यादा है, तो क्या लिखते हैं फोर ऑक्सो, तो फाइनली आ जाएगा four oxo pentanal, four oxo pentanal, जल्दी फोर ऑक्सो पेंटेनल भैया, फोर ऑक्सो पेंटेनल, बिल्कुल फोर ऑक्सो पेंटेनल। ए भाई थोड़ा और छोटा नहीं, ये देख लीजिए फोर ऑक्सो पेंटेनल, कोई तकलीफ की बात यहां पर नहीं थी। डन, ठीक है, क्लियर है, पक्का? आगे बढ़ जाऊं जल्दी। स्क्रीनशॉट इसका तो ले लिया, अब इसका ले लो, देख लो अब ये टॉलेंस भी दे देगा और आइडोफॉर्म भी दे देगा बढ़िया और शानदार तरीके से। जल्दी नोट डाउन करो जल्दी। चलिए कर लिया स्क्रीनशॉट, कोई दिक्कत तो नहीं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर, मजा आएगा सर, मैं कहता ही हूं क्वेश्चन में मजा आएगा। देखिए ये हमारा कीटोन, ये हमारा कीटोन, बिल्कुल ठीक है, क्या हो गया कीटोन। अब इसकी reaction C H three M G B R, sir याद है क्या आपको? क्या तुम्हें याद है? बिल्कुल याद है सर, ठीक है। आप ध्यान से सुनना सर, मजेदार वाली बात। ये इधर जाएगा तो इस पे माइनस चार्ज, इस पे प्लस, इस पे प्लस, इस पे माइनस, ठीक है। तो ये इधर पे, ये इधर पे, चलो ये C नीचे आ गया सी एच थ्री, ऊपर O माइनस और इधर पे सी एच थ्री। अब ये एम जी बी आर ऊपर लग जाएगा, क्या हो जाएगा O M G B R, M G के ऊपर प्लस साइन, बिल्कुल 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 बिल्कुल। अब डालो इसको पानी में, देखो दूसरा पानी भी दिया हुआ है सब पानी में, आप सब जानते हो भैया, कर चुके हैं अपन कई बार। सर ये टूटेगा, ओ क्या बना लेगा एम जी, एक पे बी आर और एक पे ओ एच, ये बन के बाहर हट गया। हटा दू, हटा दो सर, हटा दो। अब क्या बचा ये, C H three C, फिर यहां सी एच थ्री, नीचे सी एच थ्री और ऊपर लग जाएगा ओ एच। ये सर इसको कहते हैं टर्शरी अल्कोहल। और टर्शरी क्यों बना? रीजन है सर, रीजन है टर्शरी क्यों बना, क्योंकि अपना यहां पर कीटोन था सेकेंडरी। यही है आपका ए सर, ये है आपका ए, ए बन चुका है सर। सर इतनी वाली प्रोसेस थी, लेकिन ये प्रोसेस कई बार अपन देख चुके हैं, कई बार इस प्रोसेस से अपन काम कर चुके हैं। बिल्कुल ये अपना ए तैयार हो गया। अब आगे क्या करा सर, इसकी रिएक्शन सोडियम मेटल के साथ, इसकी रिएक्शन सोडियम मेटल के साथ ईथर के प्रेजेंस में। ईथर क्यों? क्योंकि पानी नहीं होना चाहिए सर, पानी आ गया तो सोडियम रिएक्ट कर जाएगा, पानी आ गया तो सोडियम रिएक्ट कर जाएगा। ये कुछ नहीं करता, इस हाइड्रोजन को यहां से हटाता है, ये इस हाइड्रोजन को यहां से हटाता है और यहां बना लेगा O N A, O N A, ये बन जाएगा। ये बन गया आपका बी, ये बन गया आपका बी। देख लीजिए सर, सर बिल्कुल आपका बी तैयार हो गया बिना कोई दिक्कत के, ये तैयार हो गया बी। अब देखो नारन नारन ना नारन नारन ना ओ एन ए प्लस, ठीक है, क्या हो जाएगा साथ में C H three B R, C H three B R. अब देखो एन ए बी आर क्या बन जाएगा, एन ए बी आर, ये लो एन ए बी आर अलग, एन ए बी आर, बिल्कुल बिल्कुल। अब देखो ये अपना सी, सी एच थ्री, यहां पर सी एच थ्री और यहां पर आ जाएगा ओ सी एच थ्री। ये देखो ओ सी एच थ्री, कोई तकलीफ? C H three C H three O C H three, कोई तकलीफ तो नहीं है? बिल्कुल सिंपल सी चीज थी सर। क्या थी? बिल्कुल सिंपल सी चीज, बिल्कुल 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 एक नंबर, बोले तो एकदम झकास वाला। तो आप इसका नाम रख सकते हैं, यही आपका सी है, यही आपका सी है सर, ये आपका सी। तो ये बन गया सी, ये बन गया बी और ये था आपका ए, ए ये रहा, देखा, डन। मैंने कहा था बहुत इजी है सर, टेंशन नहीं लेना है, मैं हर एक क्वेश्चन करवाऊंगा बढ़िया तरीके से आपके सामने। ये देख लो, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आ, इसको करना पड़ेगा मेरे को, रुको ना, मैं इसको करता हूं थोड़ा सा एडजस्ट, एडजस्ट करता हूं थोड़ा सा, मैं ए बी सी हटा लूंगा, लेकिन पहले आप इसको पूरा नोट डाउन कर लो। हो गया, चल अब देखो ये ए है ना, यहां रख लो, ये बी है ना, यहां रख लो, ये सी है ना, यहां रख लो। अब बाकी उड़ाते चलो, अब बाकी उड़ाते चलो, बिल्कुल उड़ाते चलो, क्योंकि बाकी का अपन को काम नहीं है, अपन को एबीसी का काम है। अब चेक कर लो सर, सर ए मैच करो, बी मैच करो, सी मैच करो, ये भी उड़ाओ। देखो पूरा चेक कर सकते हैं आप सर, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं है। ए बी सी 101% अपना क्लियर हो गया है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर फोर समाप्ति की ओर, क्वेश्चन नंबर फोर समाप्ति की ओर, कोई दिक्कत की बात यहां तक नहीं आई। चलिए डन। अब आता है क्वेश्चन नंबर फाइव। बिल्कुल क्या बोल रहा है, give a simple chemical test to distinguish between propanal, ये रहा प्रोपेनल और प्रोपेनोन। ये देखिए सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। देखिए सर, एक सबसे अच्छी रिएक्शन बताता हूं, टॉलेंस टेस्ट। क्या सर? टॉलेंस टेस्ट, ये लग जाता है यहां पर। देखो सर, ये अपना कीटोन नहीं देता है, ये अपना कीटोन नहीं देता है टॉलेंस टेस्ट, कीटोन ये टेस्ट अपना नहीं देता है, थोड़ा सा बेसिक मीडियम भी चाहिए होता है, ठीक है, कुछ नहीं देता ये भैया। ये अपना कौन नहीं देता है, आ, कौन नहीं देता है ये अपना टॉलेंस टेस्ट, कौन? कीटोन। अब ये बहुत अच्छा होता है रिड्यूसिंग एजेंट। क्या होता है सर? रिड्यूसिंग एजेंट नहीं सर, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। भाई का ऑक्सीडेशन करवा देगा और भाई को तब्दील कर देगा कार्बोक्सिलिक एसिड में, और वो भी इसके सॉल्ट में। ये देखो, और अपना क्या करवा लेगा? रिडक्शन, क्योंकि रिड्यूसिंग एजेंट है तो Ag plus NH3 और प्लस H2O। अरे स्कूल में आप नहीं देखते हो, अरे सर मेरी शक्ल दिख रही है इस टेस्ट ट्यूब में, इसी को तो कहते हैं सिल्वर मिरर टेस्ट, इसी को कहा जाता था। ये जो सिल्वर चिपक जाता है उसमें, इसी को कहते हैं सिल्वर मिरर टेस्ट। और ये टेस्ट आपको सिर्फ कौन देगा? एल्डिहाइड देगा। भैया ये एल्डिहाइड का टेस्ट है, टॉलेंस रिएजेंट, सिर्फ एल्डिहाइड का है। अच्छा चलो सर, मतलब एल्डिहाइड टॉलेंस रिएजेंट दे देगा, ये देगा टॉलेंस रिएजेंट नहीं देगा सर, ऐसे लिख के आना पड़ेगा आपको पेपर में, ऐसे आपको पेपर में लिख के आना पड़ेगा। देखो ऐसे ऐसे आपको लिख के आना पड़ेगा, नो रिएक्शन, और फिर एक लाइन लिख देना कि प्रोपेनल टॉलेंस रिएजेंट टेस्ट दे देगा, लेकिन आपका एसीटोन टॉलेंस रिएजेंट टेस्ट नहीं देगा, टॉलेंस रिएजेंट टेस्ट नहीं देगा, बिल्कुल कोई दिक्कत की बात नहीं है, ये आपको लिख के आना पड़ेगा, 101% लिख के आना पड़ेगा, नहीं तो गुस्सा हो जाएंगे वो लोग। मैंने कहा ठीक है सर, हो जाने दो, हो जाने दो। एक और टेस्ट कर सकते हैं, बिल्कुल सर बताओ कौन सा टेस्ट। ये हो गया पहले टॉलेंस, ठीक है, हो गया टॉलेंस, ठीक है। अब देखो अब देखो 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 देखो, एक होता है आइडोफॉर्म टेस्ट। कौन सा होता है? आइडोफॉर्म। अब ये जो आइडोफॉर्म टेस्ट होता है ना सर, ये वही देगा जिसके फंक्शनल ग्रुप के बाजू में मिथाइल ग्रुप हो। सर इसके बगल में तो आपके पास पूरा इथाइल है, लेकिन इसके बगल में आपके पास दो दो मिथाइल है, तो ये दे देगा आइडोफॉर्म, लेकिन ये नहीं देगा। इसमें क्या करते हैं बताओ, इसमें कुछ नहीं होता, NaOH और I2 के साथ रिएक्शन कराते हैं। भैया ये तो नहीं देगा आइडोफॉर्म, क्यों? क्योंकि फंक्शनल ग्रुप के बगल में क्या नहीं है भैया, मिथाइल ग्रुप नहीं है, तो यहां तो नो रिएक्शन मिल गया, मतलब आइडोफॉर्म में या कुछ भी नहीं है। चलो नीचे वाला देख लेते हैं। भाई साहब यहां तो देगा, मैंने कहा बिल्कुल देगा। देखो सर कोई भी हम जो मिथाइल ग्रुप चाहिए ना वो क्यों चाहिए, क्योंकि वो बनाता है आइडोफॉर्म। क्या बनाता है? आइडोफॉर्म। मान लो ये वाला मिथाइल बना रहा है आइडोफॉर्म, तो उसका फॉर्मूला होता है C H I three. Sir इसको कहते हैं येलो पीपीटी। क्या कहते हैं? Yellow PPT. Sir yellow colour का पीपीटी आपका तैयार होता है। कैसा तैयार होता है? येलो पीपीटी आपका तैयार होता है बिंदास तरीके से। क्या तैयार होता है? येलो पीपीटी आपका तैयार हो जाता है। मैंने कहा ठीक है सर, बढ़िया बात है, समझ में आ गई। साथ ही साथ जितने बचे हुए कार्बन है उसका एसिड का सॉल्ट बन जाता है, ये बन गया। साथ ही साथ H2O बन जाता है और NaI बन जाता है, ये बाय प्रोडक्ट्स हैं। तो ये आपका येलो पीपीटी मिलता है, इसके अंदर ये आइडोफॉर्म दे रहा है पॉजिटिव कौन? कीटोन, लेकिन ऊपर वाला आइडोफॉर्म टेस्ट नहीं देगा। सर अगर टॉलेंस लगाओगे तो ऊपर वाला टॉलेंस दे देगा क्योंकि एल्डिहाइड टॉलेंस देता है, लेकिन अगर आइडोफॉर्म लगाओगे तो वही देगा, वो कीटोन एल्डिहाइड दोनों दे देंगे जिनके पास क्या होगा, मिथाइल ग्रुप होगा, जैसे कि नीचे वाले के पास था, जैसे कि नीचे वाले के पास था। जल्दी जल्दी जल्दी, कोई तकलीफ की दिक्कत, कोई तकलीफ, कोई परेशानी है क्या? कोई भी दिक्कत हो तो बताओ। है? नहीं है, नहीं है तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं है। चलो थोड़ा सा छोटू कर देते हैं, थोड़ा सा छोटू कर देते हैं। हाँ ये देखो, ये वही टॉलेंस एजेंट, ये बन गया कार्बोक्सिलिक। ये देखिए सिल्वर मिरर और अमोनिया और वाटर, कोई दिक्कत नहीं है। इनने अपन को आइडोफॉर्म के टर्म्स में नहीं लिखा, अपन ने आइडोफॉर्म खुद लिख लिया। Propanal being an aldehyde gives silver mirror with Tollens reagent, while propanone being a ketone does not give this test. Ketone ये वाला टेस्ट नहीं देता, कौन सा? टॉलेंस रिएजेंट वाला। ठीक है सर, जल्दी नोट डाउन करिए। क्वेश्चन नंबर फाइव यहां पर होता है समाप्त। क्वेश्चन नंबर फाइव यहां पर होता है समाप्त, हंड्रेड एंड वन परसेंट समाप्त, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अच्छा ये हमारा आई यहीं रह गया था, चलो कोई नहीं, done. Question number six, question number six, how will you convert ethanol into the following compounds? भैया इथेनॉल से ये बनाने हैं, क्या करना है, इथेनॉल से ये तैयार करने हैं। इथेनॉल से पहले ये बनाना है, फिर ये बनाना है, फिर ये बनाना है। अब आप देखो सर सब में ब्यूट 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 आ रहा है, मतलब पक्का इसका डबल होने वाला है। इसमें दो अल्कोहल चाहिए, इसमें एक एल्डिहाइड और डबल बॉन्ड चाहिए, इसमें एक आपको डबल बॉन्ड और कार्बोक्सिलिक एसिड चाहिए। सर एल्डोल की मदद चाहिए सब में, पहले एल्डोल कंडेंसेशन लगाओ, बिल्कुल लगाओ एल्डोल कंडेंसेशन, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं है, लगाओ। सर इसके दो मॉलिक्यूल होंगे अपन को पता है, मैं डायरेक्ट बता रहा हूं, पहले मैं करके बता रहा हूं। एल्डिहाइड ये वाला अपन ने बोला था दो मॉलिक्यूल होंगे इसके, और किसके प्रेजेंस में होगा, डाइल्यूट NaOH। ठीक है, मैं एक बार पूरा करके बताऊंगा फिर डायरेक्ट यूज करूंगा। चलो ठीक है, आप जानते हो क्या होगा? हाँ सर जानते हैं। ये टू, यहां पर H, यही है, किसके प्रेजेंस में, डाइल्यूट NaOH। ठीक है, ये इसको ले लेगा, जब ये ले लेगा तो ये हो जाएगा CH2 minus C double bond O और H plus H plus. कोई तकलीफ? कोई तकलीफ नहीं, ठीक है ठीक है। अब इसको लेके आओ, आ, दूसरे वाले को ले आओ, ये देखो, ये देखो, दिख रहा है। अब ये अगर ऊपर जाएगा तो इस पे कौन सा चार्ज आएगा, माइनस, इस पे प्लस, तो ये माइनस इसके पास, बिल्कुल शानदार तरीके से देखिए CH3 C ऊपर O, अपन जानते हैं माइनस और इसके पास ये H आ जाता है तो ये OH बन गया। आगे आगे एक H लगा इसके पास, आगे CH2 C double bond O और H, sir ये आपका एल्डोल बन गया। यही मैं आपको बना के दिखाना चाह रहा था, क्योंकि अब मैं हर जगह तीनों में एल्डोल बनाऊंगा तो मैं फटाफट करूंगा। ये आपका एल्डोल बन चुका है, पहले तो ये नोट डाउन कर लो, पहले तो आप ये एल्डोल बन चुका है, फटाफट नोट डाउन कर लो, जल्दी जल्दी जल्दी, कोई दिक्कत की बात नहीं है, एल्डोल बन चुका है, जल्दी जल्दी जल्दी, एल्डोल तैयार हो गया है, डन, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलो अब देखो इसको एक लाइन में कैसे लिखते हैं, एल्डोल को एक लाइन में कैसे लिखते हैं समझो। कितने मॉलिक्यूल इसके? दो मॉलिक्यूल है, ठीक है। अब इसकी रिएक्शन डाइल्यूट NaOH से, किससे सर जी? डाइल्यूट। तो मैंने कहा बाबू आ बहुत इजी है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, दो मॉलिक्यूल तो ये एल्डोल तैयार हुआ है। चलो लिख लो, लिखो भैया, सुंदर है। चलो ये C डबल बॉन्ड O और H, कोई दिक्कत नहीं। ये हमारा एल्डोल तैयार हो गया, ये हमारा एल्डोल तैयार हो गया। यहां तक कोई दिक्कत, यहां तक कोई दिक्कत? ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, एक नंबर एक नंबर एक नंबर एक नंबर एक नंबर एक नंबर, कोई तकलीफ? यह हमारा एल्डोल बन चुका है। अब मेरी बात समझना, बस खत्म पे खत्म पे खत्म पे। चलो अब देखो सर ऑलरेडी यहां पर अल्कोहल है, लेकिन मेरे को दो अल्कोहल चाहिए। मैंने कहा दे देंगे ना, मैंने कहा दे देंगे ना। इस एल्डिहाइड को भी अल्कोहल बना सकता हूं क्या मैं? सर बना सकता हूं सर, रिडक्शन ही तो करवाना है। करवाओ ना। कौन सा रिडक्शन? NaBH4 या फिर LiAlH4, कुछ भी करवा दो, ये एल्डिहाइड कन्वर्ट हो जाएगा हमारे अल्कोहल में। देखो ना CH3, बहुत ही बढ़िया, CH के ऊपर OH, बहुत शानदार, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, बहुत सही जा रहे हो भाई, बहुत सही जा रहे हो। अब देखो, हाँ उसके बगल में क्या आएगा? CH2, फिर आखिरी में क्या हो जाएगा सर? CH2, हाँ थोड़ा और छोटा चाहिए, थोड़ा और छोटा छोटा चाहिए, है ना, थोड़ा और छोटा छोटा चाहिए। ठीक है सर, तो देखो भाई यह आ गया। अब ये किसमें कन्वर्ट हो गया? अल्कोहल में, तो CH2OH। Sir check करिए, दो अल्कोहलिक ग्रुप आ गए, एक दो अल्कोहलिक ग्रुप आ गए, चेक करिए चेक करिए, एक ये और एक ये। नाम देखो क्या लिखेंगे, butane one comma three diol, butane one comma three diol. ये हो गया पहला कन्वर्जन सर। चेक करिए, मैंने अल्डोल को यहां नीचे करवा के रखा है, जल्दी नोट डाउन करेंगे, जल्दी। हो गया, पक्का समझ में आया पहला वाला, कोई दिक्कत तो नहीं? ठीक है, अब मैं इसको हटा रहा हूं क्योंकि मैं बार बार अल्डोल को सीधा यूज करूंगा, मैं अल्डोल को सीधा यूज करूंगा। चलो सर, सेकंड में भी अल्डोल यूज करना है, चलो आ जाओ, ये लो, ये हो गया डाइल्यूट NaOH। ठीक है, जैसे ही आप इसको यूज करोगे ये बन गया आपका एल्डोल, ये बन गया आपका एल्डोल, कोई दिक्कत? अब इसमें आप डाल दो, हीट कर दो सर, इसको हीट कर दो। क्या होता है सर अपन जानते हैं सर, ये अल्फा में से OH निकल जाता है और ये बीटा में से H निकल जाता है, बिल्कुल। तो क्या बचेगा? CH3, CH और CH के बीच में डबल बॉन्ड और लास्ट में CHO, लास्ट में CHO। हाँ लास्ट में सी एच ओ। इसको अपन क्या कहेंगे, देखो जरा सर, सेकंड नंबर पे इन है तो but two ene one al, but two ene al ये कहेंगे। देखिए सर यही चाहिए था क्या नहीं चाहिए था? बिल्कुल, पूरी एल्डोल कंडेंसेशन है, ये एल्डोल थी और पूरी की पूरी एल्डोल कंडेंसेशन है, बिल्कुल सेकंड वाला हो गया। एक और बार लगाएंगे एल्डोल। सर पूरा एल्डोल पे ही है बेस्ड क्या क्वेश्चन? मैंने कहा बिल्कुल सर पूरा एल्डोल पे बेस्ड है। फिर से डाइल्यूट NaOH ले आओ एल्डोल, ये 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 एल्डोल, ठीक है। अब देखो क्या होने वाला है, कंडेंसेशन भी कर दो, क्या कर दो कंडेंसेशन, ये भी कर दो, पूरा कर दो। हीट करो, हीट करोगे क्या बनेगा, C H three C H double bond C H C H O. अब देखना प्यार से, अब देखना प्यार से, मुझे कार्बोक्सिलिक एसिड चाहिए इसकी जगह, इसकी जगह मेरे को कार्बोक्सिलिक एसिड चाहिए। सर ऑक्सीडेशन करवा दो, एल्डिहाइड का क्या करवा दो, ऑक्सीडेशन करवा दो। K M N O four K two C R two seven क्या बन जाएगा, C H three C H double bond C H C O O H. ये देखो ये बन गया कार्बोक्सिलिक एसिड। क्या नाम होगा, but two ene oic acid, but two ene oic acid. Check कर लीजिए सर 101%, चेक कर लीजिए सर 101%, जल्दी चेक कर लीजिए, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है, पक्का डन डन डना done done. But two ene one oic acid, but two ene one oic acid. Sir ऊपर वाला पहला है, ठीक है, ये दूसरा है और ये तीसरा है, ठीक है। ये तो पूरी एल्डोल कंडेंसेशन, ये एल्डोल के बाद रिडक्शन और ये एल्डोल कंडेंसेशन के बाद ऑक्सीडेशन। चेक करके देखिए तीनों क्वेश्चन बढ़िया तरीके से कंप्लीट है, तीनों क्वेश्चन बढ़िया तरीके से कंप्लीट है, ए वन तरीके से, बिल्कुल बोले तो एकदम झकास तरीके से डन। हो जाए जल्दी, हो जाए जल्दी, हो जाए जल्दी, हो जाए जल्दी जल्दी, फटाफट जल्दी जल्दी। कोई तकलीफ की बात यहां पर नहीं है, कोई तकलीफ की बात यहां पर नहीं है, कोई दिक्कत? चलो अब एक बार चेक करवा देता हूं। ये देखो पहले एल्डोल कंडेंसेशन लगाई और फिर रिडक्शन करवा दिया, दूसरे में एल्डोल कंडेंस, फिर ये कंडेंसेशन कर दिया, फिर एल्डोल कंडेंसेशन और आखिरी में ऑक्सीडेशन करवा के बना दिया आपका कार्बोक्सिलिक एसिड। जल्दी चेक कर लो sir, 1 2 3, one and only, 1 2 3, one and only, बिल्कुल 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 कोई दिक्कत की बात यहां तक नहीं थी। अगर हो तो आप बताइए मेरे को, मेरे हिसाब से तो बिल्कुल टिप टॉप था, बिल्कुल टिप टॉप था, कोई दिक्कत की बात यहां तक देखने को नहीं मिली है। डन, चले अगले क्वेश्चन पे। बिल्कुल मजा आने वाला है सर अगले क्वेश्चन में, कोई दिक्कत नहीं आएगी, मैं तो कह रहा हूं आपको बस लगे रहो, बस लगे रहो। ये देखिए सर क्वेश्चन नंबर सेवन, शानदार और मजेदार। चलिए सर जी तो देख ले क्वेश्चन नंबर सेवन। अरे एक नंबर, कैसा एक नंबर, मैं तो कहता ही हूं बहुत शानदार चीजें, कितनी बार पढ़ा चुका हूं ये सब, कितनी बार पढ़ा चुका हूं। देखो सर भैया प्यार से करेंगे, आपको पता है ना Chemistry प्यार से चलती है भैया। ये देखो, ये देखो C H two C H three दिख रहा है। अब भैया इसको डाल दिया के एम एन ओ फोर में, किसमें डाल दिया के एम एन ओ फोर, मतलब पोटेशियम परमैंगनेट में, और के ओ एच बेसिक मीडियम के साथ, किसके साथ, बेसिक मीडियम, और हीट कर दिया। ठीक है सर, तो इसको आप आसानी से ये कन्वर्ट हो जाएगा सी ओ ओ के इसमें, पोटेशियम बेंजोएट। अच्छा इसमें क्या हुआ, क्योंकि सर जी क्या हुआ, यहां पर बेसिक मीडियम था। हाँ अगर आपको इसको आगे लेके जाना है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इसको अपन बेंजोइक एसिड में ले जा सकते हैं सर। सर घबराने वाली कोई बात नहीं है, इसको अपन बेंजोइक एसिड में ले आ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखो ऐसा कुछ मत करो, इसको डाल दो डाइल्यूट एचसीएल में, बस। तो ये हो जाएगा, ये ये हो गया अपना बेंजोइक एसिड, बिल्कुल शानदार तरीके से। डरना नहीं है यार, मैंने क्या कहा था, मैंने कहा था बहुत इजी चीज है, एक नंबर एक नंबर एक नंबर, बिल्कुल यह बनेगा अपना फर्स्ट वाला। सेकंड वाला देखो सर, सिर्फ देखते चलना है आपको और करते भी चलना है, ये नहीं कि हाँ देख ही रहे हैं सर बस, है ना, हाँ सही बात है। ये देखो थोड़ा ओपन स्ट्रक्चर बनाते हैं, काम आएगा। ठीक है, इसकी रिएक्शन SOCl2 और हीट, पता है यहां पर कितने SOCl2 होते हैं, दो, तो सर दोनों OH यहां से गायब। आप जानते हो ना अल्कोहल हटके यहां क्या लग जाता है, क्लोरीन, क्या लग जाता है, क्लोरीन। तो यहां हो जाएगा एक COCl और यहां हो जाएगा COCl। कोई तकलीफ, कोई तकलीफ, कितना इजी है। साथ ही साथ SO2 बाहर और HCl भी बाहर, लेकिन बाय प्रोडक्ट से इनका लिखने का कोई मतलब नहीं होता है, हमें तो मेनली ये चाहिए होता है। चलो भाई जल्दी नोट डाउन कर लो, जल्दी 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 भैया, समय नहीं है आज, समय नहीं है भैया आज, ज्यादा चिल्लाऊंगा नहीं, गले में भी दर्द है थोड़ा। बिल्कुल चलिए बेंजल्डिहाइड की बात करने वाले हैं।
ये देखो बेंजल्डिहाइड, ये देखो बेंजल्डिहाइड, ये होता है सेमी कार्बाजोन। क्या होता है? सेमी कार्बाजोन, नहीं नहीं सेमी कार्बाजाइड होता है, मैं भी क्या बोल रहा हूं, प्रोडक्ट ही बता दिया मैंने। ये देखिए C O N H N H two, ये होता है सेमी कार्बाजाइड। ये अब क्या होगा सर, देखो प्यार से मैंने पढ़ा है ये रिएक्शन, सर कुछ नहीं होता, ऊ ला ला रे, ये देखिए उड़ा दीजिए उड़ा दीजिए उड़ा दीजिए उड़ा दीजिए। सर जी बोलेंगे अपन ओहो माइनस एच टू हो गया, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। चलिए अब बाकी को जोड़ दीजिए तो ये आएगा अपना बेंजीन, ठीक है, इसमें सी एच, फिर यहां पर डबल बॉन्ड एन एच, ठीक है, फिर एन एच के बाद सी ओ, एन एच और NH2, C O N H और NH2, C O N H और NH2, ये ये बन गया सेमी कार्बाजोन, ये बन गया सेमी कार्बाजोन। पहले ये तीनों देख लीजिए, फिर लास्ट वाला भी बता रहा हूं। पहले ये तीनों देख लीजिए, फिर लास्ट वाला भी बता रहा हूं, कोई दिक्कत की बात यहां पर देखने को नहीं मिल रही है। जल्दी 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 फटाफट अच्छे तरीके से करने वाले हैं, कोई तकलीफ की बात यहां पर देखने को नहीं आएगी। डन, देखना है क्या, देख लो। देखिए पहले वाले में वही पोटेशियम बेंजोएट COOK, second वाले में COCl और ये सेमी कार्बाजोन। हाँ इसको दिखाएंगे कैसे यार सर, बहुत बड़े एरिया में जा रहा है ये, इसको समझना पड़ेगा। ऐसा कुछ रख सकते हैं क्या? लेकिन ये फिर नहीं आ पाएगा इधर कहीं, नहीं आ पाएगा। चलो कोई नहीं, इतना नोट डाउन करो पहले तो, पहले तो इतना नोट डाउन करो, फिर अपन देखते हैं उसको क्या करा जा सकता है। पहले इतना नोट डाउन करो, लो जल्दी नोट डाउन करो इसको। हो गया तीनों पक्का? चलिए डन। अब फोर्थ वाला कह रहा है ये कैसे बन जाएगा, मैंने कहा बहुत इजी है, अभी बना के देता हूं। ये benzene plus benzoyl chloride COCl, सब पता है किसके प्रेजेंस में, एनहाइड्रस AlCl3।
एनहाइड्रस AlCl3। मैंने कहा ठीक है, ये H और ये Cl क्या बना लेगा, HCl। फिर क्या बचा सर, यह कार्बन था, कार्बन के साथ डबल बॉन्ड O था और यहां से एक वैलेंसी फ्री हुई तो ये दूसरा बेंजीन इसके साथ लग जाएगा। ये देखिए, दिख रहा है सेम कंपाउंड जो यहां बना है। किससे रिएक्शन हो रही है, बेंजोइल क्लोराइड से, बेंजोइल क्लोराइड से। चेक करके बता दीजिए किससे हो रही है, बेंजोइल क्लोराइड से। जल्दी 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 हो गया, कर लिया, बिल्कुल डन, कोई दिक्कत तो नहीं है। ये चारों क्वेश्चन आपके सामने, ये देखिए सर, पोटेशियम बेंजोएट और ये आपका COCl वाला बेंजल्डिहाइड सेमीकार्बाजोन और ये बेंजोफिनोन। जल्दी नोट डाउन कर लीजिए सर। तो क्वेश्चन नंबर सेवन भी यहां पर होता है समाप्त, बढ़िया और शानदार तरीके से। चलिए आगे चलेंगे सर। कह रहा है arrange the following compound, arrange the following compound in increasing order of their properties as indicated. जो प्रॉपर्टीज दी है उसके हिसाब से जमाने की कोशिश करिए। ठीक है भाई, मैंने कहा ठीक है, कोई दिक्कत की बात थोड़ी है, देख लेंगे सबको एक एक करके, एक एक करके देख लेंगे, बिल्कुल सारी चीज जमी हुई है, कोई दिक्कत नहीं है। आ, कह रहा है एसिटल्डिहाइड दे दिया, एसीटोन दे दिया, methyl tertiary butyl ketone, methyl tertiary butyl ketone ये भी दे दिया। मैंने कहा ठीक है सर, और कुछ? कह रहा है रिएक्टिविटी टुवर्ड्स एससीएन बताना है, ठीक है बता देंगे बता देंगे बता देंगे बता देंगे, ठीक है सर। मैं कहता हूं पहले तीनों को बनाओ। एसिटल्डिहाइड मतलब एल्डिहाइड, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं, ये एल्डिहाइड हो गया, उसके बाद एसीटोन हो गया, मिथाइल टर्शरी ब्यूटाइल कीटोन, देखिए ये बनेगा क्या, ये बनेगा क्या बताओ, ये बनना चाहिए क्या टर्शरी ब्यूटाइल कीटोन। फिर क्या बनेगा, मिथाइल टर्शरी ब्यूटाइल कीटोन कैसे बनेगा जल्दी बताइए, मैं भी तो देखूं आपका, यहां तो पांच वैलेंसी हो गई है। जल्दी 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 फटाफट निकाल के बताएंगे मिथाइल टर्शरी ब्यूटाइल कीटोन कैसा बनेगा, हम भी तो देखें बन सकता है कि नहीं बन सकता है।
बन सकता है कि नहीं बन सकता है? जल्दी भाई, निकालना तो पड़ेगा आपको, बिना उसके काम नहीं कर पाएंगे। मिथाइल टर्शरी ब्यूटाइल कीटोन, भाई हुआ कुछ सोचा? देखो सर क्या कह रहा है आप समझना, ये ऐसा नहीं बनेगा सर, पांच वैलेंसी नहीं होगी। देखो उसने बोला टर्शरी ब्यूटाइल कीटोन, पहले तो टर्शरी बना लो, ये रहा टर्शरी, ठीक है। फिर उसने बोला मिथाइल और उसने बोला कीटोन, तो यहां पर एक कीटोन ग्रुप लगाए और इसके साथ मिथाइल लगाए सर, ये है कंपाउंड। समझ रहे हैं आप, हालत खराब कर देने वाला क्वेश्चन है। देखो अब इसके साथ देखिए, तो मिथाइल भी मिल गया, टर्शरी ब्यूटाइल भी मिल गया और कीटोन भी मिल गया, इसीलिए इसको कहते हैं अपन क्या कहते हैं, मिथाइल टर्शरी ब्यूटाइल कीटोन, ठीक है। अब भैया इसकी रिएक्शन देखना है अपन को किसके तरफ, एससीएन के तरफ। एससीएन सर देखो हाइड्रोजन साइनाइड में ये आता है सीएन माइनस वन के, क्या बन के आता है, सीएन माइनस। और ये पता है किस पे अटैक करता है, कार्बोनिल ग्रुप पे। अब देखो सर ये कहता है भैया मैं तो कार्बन चाहिए पॉजिटिव वाला। देखो प्यार से देखना क्या होता है, ये ऊपर जाता है तो ये माइनस और इस कार्बन पे प्लस आया, देखो इसी पे अटैक करेगा। ये देखो ये ऊपर गया, ये माइनस, ये प्लस, ये इसी पे अटैक करेगा। ये ऊपर गया माइनस, इस पे प्लस, ये इसी पे अटैक करेगा। लेकिन वो कह रहा है सबसे जल्दी किस पे अटैक करेगा, तो रीजन is aldehyde. क्यों सर, हैं कैसे? मैंने कहा सुनो, ये जो मिथाइल ग्रुप लगे, ये बड़े बड़े कार्बन लगे, ये सब क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप। तो इस कार्बन के पास इलेक्ट्रॉन की कमी है तो ये डेफिनेटली उसको इलेक्ट्रॉन दे रहा होगा। मान रहा हूं आपकी बात कि भैया वो इलेक्ट्रॉन दे रहा होगा, लेकिन एक ही बंदा है, एक ही बेस्ट फ्रेंड है, भाई का अभी अभी कटा है, और जब कटा है तो भैया एक ही दिन बात कर रहा होगा, ठीक है भाई कोई दिक्कत की बात नहीं है, दुख है तेरे को कोई दिक्कत नहीं है, मैं तेरा साथ दे दूंगा। लेकिन यहां पर दो लोग हैं तो ये भी इलेक्ट्रॉन देगा, तो इसके ऊपर कम पॉजिटिव होगा एज कंपेयर टू this. इसीलिए कहते हैं कि जो Ketones होते हैं वो कम रिएक्टिव होते हैं एज कंपेयर टू एल्डिहाइड, क्योंकि एल्डिहाइड में एक ही साइड से ग्रुप जुड़ा होता है, इधर पे दोनों साइड से इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग है। दूसरी बात स्टेरिक हिंड्रेंस, भैया दोनों तरफ से धक्का मुक्की कर देंगे, साइनाइड आगे कहीं चिपकेगा, कहेगा चल हट ना उधर, दे दूंगा नहीं तो अभी एक खींच के। तो भैया ketones are less reactive as compare to aldehyde, क्योंकि एल्डिहाइड पे जो कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आता है वो ज्यादा पॉजिटिव होता है एज कंपेयर टू कीटोन, ज्यादा पॉजिटिव है फट से साइनाइड घुस जाएगा। अब इधर आओ, इधर तो और एक साइड से ये सेव कर रहा है, दे रहा है इलेक्ट्रॉन, और एक साइड से तो बड़ा भैया बॉडीगार्ड का एकदम वो रखा हुआ है उसके पास, कहता अरे कोई आके तो दिखाए, ये दे रहा है ये दे रहा है, तो इसके पास ज्यादा बड़े ग्रुप है, ज्यादा स्टेरिक हिंड्रेंस है, इसलिए इसकी रिएक्टिविटी सबसे कम होगी, फिर उससे ज्यादा इसकी और सबसे ज्यादा इसकी। तो भैया अगर मैं ऑर्डर लिखूंगा तो एसिटल्डिहाइड सबसे ज्यादा, उससे कम एसीटोन, उससे कम methyl tertiary butyl ketone, methyl tertiary butyl ketone. Done. जल्दी स्क्रीनशॉट लो, फिर मैं लिख देता हूं। तो सबसे पहले अपना होगा सबसे कम मिथाइल टर्शरी ब्यूटाइल कीटोन, उससे ज्यादा एसीटोन, और सबसे ज्यादा रिएक्टिविटी होगी एसिटल्डिहाइड। सबसे ज्यादा रिएक्टिविटी होगी एसिटल्डिहाइड। किसकी होगी? एसिटल्डिहाइड। ये रहा फाइनली पहला आंसर, ये रहा फाइनली पहला आंसर। इतना लिखो फिर अगले वाले पे आते हैं, इतना लिखो फिर अगले वाले पे आते हैं। चलिए लिख लिया पहला वाला, अब आ जाइए सेकंड वाले पे, एक एक करके। भैया ऐसा क्वेश्चन आता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में से एक है बेंजोइक एसिड। ठीक है, ठीक है बबुआ, बेंजोइक एसिड ओके। और क्या है? Three four dinitro benzoic acid, ठीक है, थ्री फोर डाइनाइट्रो, इसको वन मानू तो ये हो गया थ्री और ये हो गया four, three four dinitro benzoic acid, ठीक है। फिर आ रहा है फोर मिथॉक्सी, फोर मिथॉक्सी बोले तो ये देखो ना, ये होता है फोर मिथॉक्सी, ये होता है फोर मिथॉक्सी। चलिए तो सर ये स्ट्रक्चर्स तैयार हो गए तीनों। अब देखो बात को, अब बात को समझना सर। पहली बात, इसमें कौन से ग्रुप हैं sir? Electron withdrawing group. Sir इसमें कौन से ग्रुप हैं? Electron donating group. बात समझ रहे हैं? ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग और ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग, इसमें कोई भी नहीं है। और मैंने क्या पढ़ाया था सर, क्या पढ़ाया था? एसिडिक कैरेक्टर जो है वो बढ़ता है कब? जब कौन सा ग्रुप जुड़ा हो? इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, ठीक है। और जो एसिडिक कैरेक्टर होता है वो कम होता है अगर कौन सा ग्रुप जुड़ा हो? Electron donating group. तो बस आंसर मिल गया, बस आंसर मिल गया सर। इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप किसमें जुड़ा हो ये बताइए। इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप जुड़ा हुआ है उसमें, जुड़ा है क्या नहीं उसमें? ठीक है, तो सबसे ज्यादा वही आएगा भैया, बिल्कुल। तो फाइनली सबसे ज्यादा एसिडिक नेचर कौन दिखाएगा? ये वाला। बनाता हूं, यहां बनाऊंगा, बढ़िया।
ये देखो, ये देखो, दिख रहा है? ठीक है, इससे कम किसका होगा सर? इसका नहीं होगा, ये तो सबसे कम होने वाला है, क्योंकि इसमें तो भैया डोनेटिंग ग्रुप जुड़ा हुआ है। कौन सा ग्रुप जुड़ा हुआ है? डोनेटिंग। और अब अगर बीच में रखे तो किसको रखेंगे? इसको, ना विड्रॉइंग ना डोनेटिंग। ये देखो सर, ये बनेगा इधर पे आंसर। ये है सेकंड वाले का सही आंसर, ये है सेकंड वाले का सही आंसर। बिल्कुल तरीके से आप देख लीजिए, ये है सेकंड वाले का आंसर, 101% सेकंड वाले का आंसर। कोई तकलीफ? जल्दी देखिए। पहला वाला तो बता ही दिया था, सबसे ज्यादा एसिडिक ये क्योंकि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, फिर इसमें कुछ भी नहीं है इसलिए, और इसमें डोनेटिंग है तो ये एसिडिक स्ट्रेंथ को कम करेगा, इसीलिए ये ऑर्डर है, सबसे ज्यादा उससे कम उससे कम। अब बचा सिर्फ लास्ट वाला, जल्दी नोट डाउन करिए। हो गया? डन, बढ़िया हूं आगे, जल्दी बोलो। चलिए डन डना डन डन करूं आगे? यस सर। थर्ड वाला, अब बारी थर्ड वाले की। ये क्या कह रहा है सर? इसमें भी एसिडिक स्ट्रेंथ की बात कर रहा है। नहीं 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 नहीं, ये क्या खुल गया सर? ये क्या, ये सेकंड वाला था, चेक कर लूं। देखो थ्री फोर डाइनाइट्रो बेंजोइक एसिड सबसे ज्यादा, फिर बेंजोइक एसिड और फिर फोर मिथॉक्सी बेंजोइक एसिड। ऊपर वाले में देखिए एसिटल्डिहाइड सबसे ज्यादा रिएक्टिव, उससे कम एसीटोन और सबसे कम मिथाइल टर्शियरी वाला। अब भैया लास्ट वाला, ये आ जाओ, स्ट्रक्चर बनाओ सारे भाई, बिना स्ट्रक्चर के मजा नहीं आता मेरे को। ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देख रहा है, ये रहा अपने पास तरीका। अब इसमें जमाइए एसिडिक स्ट्रेंथ। मैंने अभी आपको कहा अगर आपके पास इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है तो भैया एसिडिक स्ट्रेंथ ज्यादा होगी। ये रहा है आपके पास इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, दिख रहा है सर? दोनों में सेम है, कैसे बताओगे आप? इसके पास तो विड्रॉइंग है ही नहीं, तो सबसे कम तो यही होगा, ये सबसे कम एसिडिक स्ट्रेंथ में। लेकिन सर इसमें कैसे बताओगे? मैंने कहा भैया समझो, कार्बोक्सिलिक एसिड के जितने पास होगा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप उतनी ज्यादा एसिडिक स्ट्रेंथ, जितना दूर होगा उससे कम। तो सबसे ज्यादा एसिडिक स्ट्रेंथ किसकी होगी? ऊपर वाले की, सबसे ऊपर वाले की सबसे ज्यादा, क्योंकि वो सबसे पास है। किसके पास है? कार्बोक्सिलिक एसिड के। ये बात याद रखना, तुरंत वहीं से इलेक्ट्रॉन खींचेगा। उससे कम किसकी होगी सर? उसके नीचे वाले की। ये देखिए, और सबसे कम उससे पीछे वाले की, सबसे कम उससे पीछे वाले की। कहां है? नीचे रहा। ये देखिए, ये चेक कर लो, ये देखिए ये वाला, फिर बी आर, फिर ये। कहा था ना बिल्कुल सटीक आंसर है, बिल्कुल सटीक आंसर है। जल्दी नोट डाउन करेंगे, जल्दी जल्दी जल्दी, कोई भी प्रॉब्लम की बात यहां तक नहीं आनी चाहिए, <coughs> नहीं आनी चाहिए। डन, पक्का उड़ा दूं? चलिए सर, हाँ क्वेश्चन नंबर 9 बढ़िया है, शानदार है सर। ऐसे क्वेश्चन में बहुत मजा आता है। हाँ सर बिल्कुल, सबसे ज्यादा मजा ऐसे क्वेश्चन में आता है। ठीक है, an organic compound A having the molecular formula ये दिया हुआ है, ये रहा molecular formula. On treatment with copper, किसके साथ? कॉपर के साथ, 573 केल्विन, तो एक कंपाउंड मिलेगा बी, एक कंपाउंड मिलेगा B, which does not reduce Fehling solution but gives a yellow precipitate of the compound C। मतलब ये बात तो कंफर्म है कि ये एल्डिहाइड नहीं है। अगर एल्डिहाइड होता तो भैया ये फेलिंग सॉल्यूशंस को दे देता, लेकिन पक्की बात है तो अगर कार्बोनिल ग्रुप ही होगा, क्योंकि आइडोफॉर्म दे रहा है सर, क्या दे रहा है? आइडोफॉर्म, तो चांसेस हैं कीटोन हो सकता है, कीटोन हो सकता है, क्योंकि हमने पढ़ा है सर कॉपर 300 डिग्री पे तीन ही चीज बनती है, एल्डिहाइड, कीटोन और डबल बॉन्ड। डबल बॉन्ड तो देता नहीं है भैया, एल्डिहाइड दे नहीं रहा तो कौन होगा? कीटोन होगा। और कीटोन कब ये कॉपर के साथ बनाता है? जब ये सेकेंडरी हो, क्या हो? सेकेंडरी अल्कोहल, पक्की बात है। तो मेरे को ऐसा फील आ रहा है सर ये 3 कार्बन का अल्कोहल है तो ये कुछ ऐसा अल्कोहल है। चेक करो, 1 2 3, 3 हो गए, हाइड्रोजन 3 6 7 8, ओ मिल गया, मिल ही गया। चलो सर इस रिएक्शन को कहते हैं डीहाइड्रोजनेशन, मतलब इसमें से हाइड्रोजन निकलते हैं। कहां से निकलेंगे देखो, ये और ये दोनों हाइड्रोजन हटा दो तो कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में क्या बन जाएगा? डबल बॉन्ड बन गया क्या नहीं बन गया? चलो चलें सर, मिल गए आपको, ए भी मिल गया और बी भी मिल गया सर, ए भी मिल गया और बी भी मिल गया। चलो देख लो, ये रहा ए और ये रहा बी। अब क्या बोला है आगे ये बताओ। अब आगे बोल रहा है कि उसकी रिएक्शन NaOH और I2 से कराओ।
ठीक है, NaOH और I2 से कराओगे तो क्या बनेगा सर? येलो पीपीटी बनेगा, वो हमारा सी है, येलो पीपीटी बनेगा तो बनेगा ना सर, बनेगा CHI3 जिसको अपन आइडोफॉर्म कहते हैं। ये रहा आपका सी। बाय प्रोडक्ट लिखने की जरूरत नहीं क्योंकि उसने अपन से यही मांगा है, बस ये रहा सी। और अगर कोई बोले बाय प्रोडक्ट क्या है तो सर मान लो ये बन गया आइडोफॉर्म, क्योंकि फंक्शनल ग्रुप के साथ मिथाइल ग्रुप है तो आइडोफॉर्म बन जाता है, साथ में दो कार्बन है तो दो कार्बन का ये बन गया सॉल्ट, दो कार्बन का बन गया सॉल्ट। तो ये रहा सी, ये रहा बी, ये रहा A. Question solve, question solve, जल्दी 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 जल्दी। A B C, A B C तीनों खत्म, कोई दिक्कत तो नहीं, बस बहुत बढ़िया। नाइन्थ क्वेश्चन हो गया, एक क्वेश्चन और बाकी है। डन डना डन डन। लास्ट क्वेश्चन पे आ रहे हैं सर अपन, क्योंकि मैंने आपको बोला है दस तक ही क्वेश्चन थे, लास्ट क्वेश्चन पे आ रहे हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन समाप्ति पे है, लास्ट क्वेश्चन आपके सामने आने वाला है। करूं चेंज? करूं? जल्दी बोलो, कर देता हूं, जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो। डन। ये देखो सर, सर ये ऊपर लिखे हुए हैं, पहले तीनों को मिला लीजिए, ये ऊपर लिखे हुए हैं, तीनों को मिला लीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये देखो प्रोपेन टू ऑल, ये नीचे लिखा हुआ है, नीचे लिखा है प्रोपेन टू ऑल, दूसरा आपका क्या बन गया प्रोपेनॉन, और तीसरा बन गया है आइडोफॉर्म। क्या बन गया है? आइडोफॉर्म। बिल्कुल, चलिए यही रिएक्शन मैंने करके दिखाई आपको, ये देखिए। Done. Last question sir, sir last question sir, बताना भी नहीं चाहिए इन क्वेश्चन को तो दोनों को, पता है क्यों? बहुत इजी रिएक्शन है सर। फीडल का असाइलेशन आप ही करेंगे बबुआ, आप ही करेंगे, आप ही करेंगे। आइडोफॉर्म नहीं, सॉरी, फीडल क्राफ्ट असाइलेशन है ये, और नीचे वाला तो और इजी है सर। अरे यार बाबू, मैं इसलिए नहीं खेलता हूं, पता है। हाँ ऐसा देखो, मैं पता है क्यों नहीं खेलता हूं, बता रहा हूं मैं आपको। ये देखो, इसको ऐसा लिखो, कैडमियम की दो वैलेंसी होती है, है ना। ये देखो कैडमियम डी ब्लॉक एलिमेंट में अपन देखे थे ना, आप यहां देखो कितने ले लिया आपने, ये C H three C O C L, C H three C O C L दिख रहा है। आप देखो सर, ये और ये दोनों उड़ा दो, उड़ा दो, उड़ा दो, क्या बचेगा? सी सिक्स एच फाइव, फिर आगे क्या है सी एच टू, ठीक है, और फिर क्या बन गया सी ओ सी एच थ्री, बस ये बन जाएगा।
ये देखो जल्दी, कोई तकलीफ थोड़ी है, बिल्कुल इजी था, बिल्कुल इजी था, बिल्कुल इजी था, बस बिल्कुल इजी, कोई दिक्कत की बात नहीं है। डन, पक्का, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। ये आपका कीटोन तैयार हो गया, दो मॉलिक्यूल बनने वाले हैं और ये आप ही करेंगे सर, मैं तो नहीं करने वाला, ठीक है। बुरा लग रहा है दो बार और लग जाए, लेकिन करना आपको ही है। जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए फटाफट तरीके से, शानदार तरीका हो गया, डन। तो भैया लास्ट क्वेश्चन आपको दे दिया मैंने काय में, होमवर्क में, बढ़िया तरीके से, कोई दिक्कत तो नहीं, कोई तकलीफ तो नहीं, कोई प्रॉब्लम तो नहीं। चलो डन डना डन डन। अब मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए भैया बढ़िया तरीके से काम करना है, दबा के लाइक और शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करना है सबको, क्योंकि तब जाके आपको रिकॉर्डेड और लाइव लेक्चर्स की सारी टाइमिंग पता चल जाएगी, नहीं तो फिर दिक्कत होने वाली है, फिर मुझसे मत कहना भाई। पूरी जान से लगे हुए आपके पीछे रिकॉर्डेड लेक्चर, लाइव लेक्चर सब कुछ प्रोवाइड किया जाता है बढ़िया और शानदार तरीके से। अब मिलेंगे कल इसी का पार्ट टू, पार्ट टू नहीं सर, ग्यारहवें क्वेश्चन से लेकर बीसवां, भाई दसवां क्वेश्चन मैंने आपके हवाले छोड़ दिया जल्दी जल्दी में कि आपको करना है, मैं नहीं जानता नहीं तो गुस्सा हो जाता हूं मैं बहुत जल्दी, ठीक है। चलिए तो कल मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye, thank you so much, जय हिंद।